Guys, what's up? My name is Arush. Welcome to the channel. How is everybody doing? Well, uh, Razer Viper Mini ultralight category का माउस है और मैं इसको सितंबर 2022 से यूज़ कर रहा हूँ। मैंने इस पर बहुत सारे गेम्स खेले, जैसे एपेक्स लेजेंड हो गया, पबजी हो गया, आपका वॉरजोन हो गया, स्ट्रैटेजी गेम्स जैसे कि सिविलाइजेशन 6 और साथ ही साथ स्ट्रॉन्ग होल्ड क्रूसेडर 2। अब ये सारे गेम्स बहुत ही अलग-अलग कैटेगरीज के हैं और इन सबको खेलने में ना इस माउस के एक्सटेंसिव टेस्टिंग भी मैंने कर ली। उस टेस्टिंग से मैंने क्या पाया, चलो वो मैं आपको शेयर करता हूँ अपने एक्सपीरियंस के थ्रू। अब यहाँ पे जब आप इस माउस को मैंने पहली बार पकड़ा ना, तो मुझे एक बहुत ही प्रीमियम सी फील दी। इसकी जो मैट फिनिश थी और साथ में एक जो आरजीबी स्ट्रिप यहाँ पे पाम एरिया पे इन्होंने सटली इंटीग्रेट करी थी, वो मुझे बताती है कि yes I am buying a very premium category mouse, जिसके पैसे मैंने अच्छे खासे जो भरे हैं उससे मुझे लुक एंड फील में कोई परेशानी नहीं होने वाली है। यहाँ पे जो एडवर्टीजमेंट में और जो डब्बे पे लिख के दिया गया था कि इसके अंदर आपको लेज़र स्विचेस, मतलब कि ऑप्टिकल सेंसर वाली स्विचेस देखने को मिलेंगी। और ऑप्टिकल सेंसर स्विचेस से फ़ायदा क्या होगा, जो मैंने गूगल करके पता किया, वो था कि फास्ट एक्चुएशन टाइम आपको मिलेगा और क्लिक्स में कोई लैग वगैरह नहीं मिलता है, जो कि ट्रेडिशनल आपकी बटन वाली स्विचेस में देखने को मिलता है, वैसा एक्शन आपको नहीं मिलेगा। तो मैंने इस चीज़ को यूज़ किया और भाई सच में काम करती हैं ये चीज़, और काफ़ी जगह हेल्पफुल भी हुई मेरे को और मज़ा आया मुझको यूज़ करने में। मतलब क्लिक्स से मुझे कोई शिकायत नहीं है यार, मतलब these are one of the good clicks जो कि मैंने अपने बहुत ही छोटे से premium mouse सेगमेंट में जो है देखी है। इससे पहले जो मैंने माउस यूज़ किए थे यार, वो बहुत ही मतलब एंट्री लेवल थे, और एक ही premium mouse मैंने यूज़ किया हुआ है, वो है जी फाइव ज़ीरो टू, और एक और एक्स्ट्रा किया हुआ है जो मेरा पर्सनल माउस था वो था जी थ्री ज़ीरो फोर। तो इसके अलावा बाकी यार सब जेनरिक प्रोडक्ट्स ही मैंने यूज़ किए थे। तो थर्ड माउस है ये मेरा एक अच्छी कैटेगरी में, एंड बाय फार जो दो लॉजिटेक के माउस थे उससे मुझे काफ़ी बेहतरीन लगी इसके क्लिक्स। अब इसके अंदर एक कमी नहीं, एक्चुअली दो कमी मैं बताऊंगा इसके अंदर, वो भी मैं कमी में ही बोलता हूँ। चलो, सबसे पहली चीज़ जो इसके अंदर मुझे नहीं अच्छी लगी वो थी यार इसकी जो व्हील है ना, जो माउस व्हील होती है, मिडिल माउस के तरीके से भी काम करती है, वो लॉक्ड है। मतलब कि एक बार घुमाओगे तो एक एक्शन वो रजिस्टर करेगी। जी फाइव ज़ीरो टू में वो फ्री व्हील जो मिलती है वो मुझे ज़्यादा पसंद आती है। हो सकता है आपको ना अच्छी लगती हो वो, आपको लॉक्ड व्हील ही हो। I know precision इसमें ज़्यादा अच्छा होता है, बट बैटल रॉयल गेम्स में और FPS Games में एक बार उसकी जंप यूज़ करने की आदत हो गई ना, तो फिर ये लॉक्ड वाली में ना बड़ा इशू होता है, थोड़ा ध्यान भट सा जाता है कि यार मुझे इतने बार इसको घुमाना पड़ेगा तब होगी, तो इनकलकेट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है वहाँ पे। वहीं अगर फ्री व्हील हो तो एक बार घुमा दिया, आपको पता है कि इतनी बार वो जंप कर ही चुका होगा, तो ये एक चीज़ है। बाकी जो दूसरी चीज़ मैं बोल रहा था पहले, मैं थोड़ा सा डाइसी था, इसको कमी में बोलूँ या फिर इसकी प्राइसेस को जस्टिफाई करा दूँ, वो है इसका सेंसर।
सेंसर नो डाउट बढ़िया है, जेनरिक माउसेस से अगर आप कंपेयर करते हो ना यार तो बहुत अच्छा है इसका सेंसर। बट अगर आप एक प्रीमियम कैटेगरी से कंपेयर करो, जैसे कि हीरो सेंसर हो गया, तो हम्म, उतना अच्छा नहीं है, क्योंकि मैंने हीरो सेंसर दो साल यूज़ किया है और ये वाला सेंसर मैं पहली बार यूज़ कर रहा हूँ। और दो महीने में मैंने इस चीज़ को नोटिस किया कि कहीं कहीं पे प्रॉब्लम करता है, कहीं कहीं पे ट्रैकिंग जो है नहीं हो पाती है। और ये ट्रैकिंग कैसे पता चलती है आपको? जब आप बहुत ही माइन्यूट वहाँ पे पिक्सलेशन पे जो है चेंज करोगे और जब आप डी पी आईज़ को बहुत ज़्यादा स्विच करते हो, तो वहाँ पे ये मेरे को गैप जो है देखने को मिला कि इतना अच्छा ट्रैकिंग नहीं है, बहुत प्रिसाइज नहीं हो पाता है वहाँ पे। तो वहाँ पे थोड़ा सा आपको डी पी आई और अपनी एक्यूरेसी जो है ना मैनेज करनी पड़ती है, तो ये अपने मूवमेंट से, तो ये एक मुझे कमी लगी। अगर थोड़ा सा और बेटर कर देते, नो डाउट जिस प्राइस पे ये माउस आता है उस प्राइस पे ये सेंसर बहुत अच्छा है, बट कंपटीशन में Hero sensor is also available, so ये एक चीज़ देखने वाली है। बट अगर ओवरऑल वर्डिक्ट की मैं इस माउस की बात करूँ यार, इसमें आपको क्या नहीं मिलता है, इसमें लाइट वेट मिलता है, ऑप्टिक स्विचेस मिलती हैं, ठीक ठाक सेंसर मिलता है, और इसके अंदर आपको RGB लाइट मिलती है भाई, जो कि बहुत ज़्यादा मस्त है बहुत सारे लोगों के लिए। और इसके अंदर आपको एक अच्छी प्राइस मिलती है, जो कि एक डिसाइडिंग फैक्टर होता है किसी भी चीज़ को खरीदने के लिए, because features don't justify a thing according to me, the price does. तो जिस प्राइस पे आता है और जो चीज़ें ये ऑफर कर रहा है, अगर मैं वो सारी चीज़ों को कंबाइन करके अपना ओवरऑल वर्डिक्ट देता हूँ तो मैं इस माउस को देना चाहूँगा 7.5 आउट ऑफ 10। पॉइंट्स क्यों कटे वो आपको पता है, और 10 ऑन 10 तो यार कोई भी चीज़ नहीं होती है किसी के लिए भी। So with that I would just like to say to you all कि अगर ये माउस आप चाहते हो, आपका बजट है, इस माउस को आप खरीद सकते हो, डिसअपॉइंट नहीं करेगा। बट ये I will say कि इससे भी बहुत अच्छे ऑल्टरनेटिव्स आपको मार्केट में अवेलेबल हैं, अगर आपकी पॉकेट थोड़ा सा और अलाउ करती है। So with that I would just like to wrap this video for now, till we meet again, tata bye bye and sayonara. मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल देन टेक केयर।